तो ये हमारी धनिया, हरे मटर और टमाटर की चटनी बनके तैयार है। इस चटनी के लिए हमने लगभग 100 ग्राम के आसपास हरा मटर लिया है, एक मीडियम साइज़ का टमाटर और सात से आठ हरी धनिया के डंठल लिया है और एक इंच अदरक का टुकड़ा और चार से पाँच सूखी मिर्च लिया है। और इन सारे को हम पहले एक फ्राई पैन लेंगे, उसमें तेल डाल के थोड़ी सी हम जीरा ऐड करेंगे इसमें। उसके बाद हम इसमें सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे और इसे अच्छे से हम इसे रोस्ट कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें मटर के दाने डालेंगे। तो ये देखिए हमारा जो सूखी मिर्च और खड़ा जीरा है वो अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम यहाँ पे मटर ऐड करके इसे हाई फ्लेम पे लगभग दो मिनट तक इसे पकाएँगे। ये बहुत ही झटपट बन के तैयार होने वाली रेसिपी है फ्रेंड्स। तो फ्लेम को यहाँ तेज़ करके इसे पकाएँगे ताकि इसका टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा लगे। तो इसे हम थोड़ी सी कवर कर देंगे क्योंकि मटर हमारा ये कढ़ाई से ऊपर उड़ के नीचे आ जाता है, तो इसीलिए हम इसे कवर करके पकाएँगे। तो अब हम इसमें हमारा जब 50 परसेंट मटर पक जाएगा तो इसमें हम टमाटर ऐड कर लेंगे और टमाटर को भी पकाएँगे। इसी फ्लेम यही रहेगा, बिल्कुल हाई फ्लेम पे पकाएँगे, तभी इसका आपको जो इसकी जो चटनी बनेगी उसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा और तीखापन आप इसमें थोड़ी सी ज़्यादा रखेंगे, इसीलिए हमने चार से पाँच सूखी मिर्च का इस्तेमाल किया है। तो ये देखिए हमारा ये फाइनली लगभग पकने को है। तो अब हम इसमें थोड़ी सी फ्लेम को हम कम कर लेंगे यहाँ पे और इसे अब हम मिक्सी जार में निकाल लेंगे। तो ये देखिए हमारा कितना अच्छा से मटर और ये टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो इसमें डाल के मिक्सी में हम इसे पीस लेंगे। तो देखिए हमने डाला है, उसके बाद हमने हरी धनिया की पत्ती इसमें ढेर सारा डालेंगे और एक इंच हमने अदरक का टुकड़ा भी इसमें ऐड किया है। तो इस मात्रा में आप रखेंगे इस सारे इंग्रेडिएंट को तो आपकी चटनी बहुत ही अच्छी। ये देखिए नमक हमने डाल दिया था उसी समय। तो इसकी अब हम प्लेटिंग कर लेते हैं। देखिए कितना अच्छा हमारा हरा मटर, टमाटर और धनिया की चटनी बनके तैयार हुई है। तो ये देखिए बिल्कुल गाढ़ी है।
तो हमने यहाँ पे थोड़ी सी इसमें पानी ऐड करके इसे थोड़ा सा पतला इसका कर लिया टेक्सचर। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर पे फ्रेंड ज़रूर बनाएँ और हमें कमेंट करके बताएँ कि रेसिपी आपको कैसी लगी।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे।
तब तक के लिए धन्यवाद।
जय हिंद, जय भारत।